कोविड 19 का टीका मार्केट में उतारे जाने के बाद भी क्या लॉकडाउन का कोई तुक बनता है? इस आशय का सवाल खड़े करते हुए सोमवार को दिग्रस तहसीलदार के माध्यम से जिलाधिकारी को शहर के सर्वदलीय पदाधिकारियों और व्यापारियों की मौजूदगी में ज्ञापन सौंपा गया, जिसमें लॉकडाउन से हो रही दिक्कतों से तहसीलदार को अवगत कराते हुए लॉकडाउन का समय न बढ़ाया जाए, ऐसी मांग भी की गई है।
एक तरफ शहर में बढ़ रहे corona संक्रमित मरीजों की संख्या चिंता का सबब जरूर है, लेकिन कोविड 19 का टीका अब सभी के लिए उपलब्ध होते हुए भी लॉकडाउन की मियाद बढ़ाने या बनाए रखने का कोई तुक नहीं बनता। ऐसे में लॉकडाउन से उभर रही विभिन्न शिकायतों का बखान करते हुए सोमवार को शहर के सर्वदलीय पदाधिकारियों ने व्यापारियों की मौजूदगी में तहसीलदार को ज्ञापन सौंपा। इस मौके पर संबंधित पदाधिकारियों ने बीसीएन के समक्ष लॉकडाउन से उभर रही समस्याओं पर अपना रोष व्यक्त करते हुए कहा कि आइंदा दिनों में अगर सख्त लॉकडाउन शुरू किया जाता है तो वो बर्दाश्त नहीं किया जाएगा।
लॉकडाऊन संदर्भात माननीय तहसीलदार साहेब यांना नि- निवेदन आम्ही दिलेलं आहे. गेले एक वर्षभरापासून लॉकडाऊनने त्रस्त झालेला सर्वसामान्य माणूस आजही छळल्या जात आहे. यापुढे कोणतंही लॉकडाऊन आम्ही सहन करणार नाही असं त्यात लिहिलेलं आहे. आज जी आजचा जो जो टाईम आहे नऊ वाजतापासून पाच वाजेपर्यंत हा या टाईमचं जे लॉकडाऊन लावलेला आहे किंवा प्रशासनाने ज्या ज्या काही सूचना केलेल्या आहेत त्याची अंमलबजावणी दिग्रसकर व्यवस्थितपणे करतात. परंतु यापुढे कोणतंही लॉकडाऊन लावू नये. ढक्कलगाडीवाले भाजी विक्रेता आहे यांना जर टायमिंग जरी कमी करून दिला तर यांची उपासमार होते. आणि हे मागील मार्च महिन्यापासून हे सर्व चालू आहे. यानंतर असं कोणतंही लॉकडाऊन लावल्यास आम्ही सहन करणार नाही असं निवेदन आम्ही आज इथे दिलेलं आहे.
क्या corona नियंत्रण के लिए जो कुछ भी नियम होंगे उन नियमों को फॉलो करने की हम लोग कोशिश करेंगे, चाहे वो जनप्रतिनिधि हो चाहे व्यापारी हो। लेकिन हम लोग लॉकडाउन का सख्ती से विरोध करे हैं, करेंगे और इंशाअल्लाह आगे जब जब भी लॉकडाउन की बात आएंगी हम प्रशासन का विरोध करेंगे। और व्यापारी बंधु जो आज बड़ी संख्या में हमारे साथ में है, वो तहसीलदार साहब से उन्होंने खास तौर पे कहा है कि लॉकडाउन ना करते हुए नियम के जो भी corona के नियम जो है वो फॉलो करने की हम कोशिश करेंगे, ऐसा तहसीलदार साहब से निवेदन दिया है। धन्यवाद।
प्रशासन corona संक्रमण की विकट स्थिति को भांप कर लोगों पर लॉकडाउन थोप तो देता है, लेकिन उसके पहले लोगों की जरूरतों के मद्देनजर कानूनी तौर पर जो इंतजाम किए जाने चाहिए वो नहीं करता। ऐसी बेहद लाजमी शिकायतें भी इस मौके पर सुनने मिली।
संसर्गजन्य प्रतिबंधक कायदा अठराशे सत्त्याण्णवनुसार त्याच्या कलम दोन तीन चारनुसार जर तुम्हाला लॉकडाऊन लावायचं असेल तर प्रशासनाला सरकारला त्याची नुकसान भरपर भरपाई देणं हे अत्यावश्यक आहे असं त्या कायद्यात नमूद केलेलं आहे. पण इथे शासनानं कोणत्याच बाबतीतली नुकसान भरपाई काय? आमचं नुकसान किती होते व्यापाऱ्याचं? व्यापाऱ्यांचं आम लॉकडाऊन म्हटलं की खेड्यातले गिऱ्हाईक आमच्या दुकानात येत नाही, त्यामुळे व्यापाऱ्यांचं मोठ्या प्रमाणात नुकसान होत आहे. हे नुकसान भरपाई कोण करणार आहे? हेच नाही तर याच्या पलीकडे जे छोटे छोटे व्यापारी आहे, दुकानदार आहे, पानठेला व चहाच्या टपऱ्या यांचं नुकसान भरपाई कोण करणार आहे? कोणी आलं तरी लॉकडाऊन करा, कोणी आलं लॉकडाऊन करा, हा लॉकडाऊन लॉकडाऊन होणारच नाही. या संबंधात आम्ही तहसीलदार साहेबांना सगळे व्यापारी, सर्व पक्षीय व्याप कार्यकर्ते, सगळ्या प्र सगळ्याचे व्यापारी आम्ही येऊन इथं निवेदन दिलं.
बीते साल corona महामारी सारी दुनिया के लिए बिल्कुल नई चुनौती थी, जिस वजह से शुरुआत में नियोजन और उपाय योजनाओं में कमी सहित वैक्सीन का भी कोई अता पता नहीं था। लेकिन अब ऐसा नहीं है। कोविड वैक्सीन मौजूद है, बावजूद इसके corona संक्रमण की पहली पारी में विकट समस्याएं झेल चुके नागरिकों को लॉकडाउन के नाम पर दोबारा उसी तकलीफ से गुजारना ठीक नहीं है। आइंदा दिनों में सख्त लॉकडाउन शुरू करने से पहले प्रशासन को इन बातों पर ध्यान देने की जरूरत है। BCN news के लिए दिग्रस से जुबैर खान की रिपोर्ट।